Hello everyone, welcome back to my channel. और आज मैं आप लोगों के साथ में b.ed entrance exam का कंप्लीट syllabus डिस्कस करूंगी। तो अगर अभी तक आप लोगों ने अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं की है तो कर दीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा समय नहीं है आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम में और इस एंट्रेंस एग्ज़ाम के बाद में ही आपको b.ed में एडमिशन मिल पाएगा। तो चलिए इसका syllabus देख लेते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगी जनरल नॉलेज की। जनरल नॉलेज में आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इसमें आपके बेसिक क्वेश्चंस आएंगे। अगर आप इसमें 6 to 8 की NCERT की बुक पढ़ लेते हो तो उसमें से आपके बहुत सारे क्वेश्चंस आने के चांसेस होते हैं। फिर है आपका question related to social issues, general science. General science में आपका बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, इससे बेसिक क्वेश्चंस ही आएंगे, जैसे इन्वेंशंस हो गया, विटामिन्स हो गया, pH values हो गई, इस टाइप के क्वेश्चंस यहाँ पे देखने को मिलेंगे। फिर आपका 5 ईयर प्लान है। 5 ईयर प्लान से भी आपके 1 या 2 क्वेश्चंस आ जाएंगे। करंट अफेयर्स आज के टाइम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो करंट अफेयर्स से तो क्वेश्चन आना ज़रूरी है, ठीक है। आपके मान के चलिए कि 5 क्वेश्चंस तो आने ही हैं करंट अफेयर्स से, तो अगर आप 6 मंथ का करंट अफेयर प्रिपेयर करके रखते हो तो वो क्वेश्चंस आपके लिए करना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा। फिर आता है आपका other miscellaneous questions. Other miscellaneous questions में आपका ट्रॉफी हो सकता है, डांस हो सकता है, कौन से स्टेट का कौन सा डांस है जो फेमस है, स्पोर्ट्स है, ये सारे आपके क्या होंगे, मिसलेनियस क्वेश्चंस में होंगे। सेकंड हम आपसे बात कर लेते हैं इंग्लिश लैंग्वेज की। इंग्लिश लैंग्वेज में आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन होगा, जिसमें आपको एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा और उसी पैराग्राफ से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जिसके आपको आंसर देने होंगे और वो आंसर्स आपको उसी पैराग्राफ में मिलेंगे। फिर है आपका fill in the blanks. Fill in the blanks आपकी पार्ट्स ऑफ स्पीच से रिलेटेड होगी। कहीं पे आपको प्रीपोजिशन फिल करना होगा तो कहीं पे आपको नाउन या वर्ब फिल करने होंगे। एरर करेक्शन, ये भी आपका पार्ट्स ऑफ स्पीच से ही रिलेटेड है। इसकी भी आप अच्छे से अगर आपने पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ा हुआ है और आपने एरर करेक्शन का प्रैक्टिस कर रखा है तो ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ज़्यादा टफ नहीं होंगे। Antonyms, synonyms, idiom phrases, spelling errors. Spelling errors में आपका जैसे 4 स्पेलिंग्स दे दी गई हैं आपको और उसमें से कोई एक स्पेलिंग सही है तो आपको फाइंड आउट करना है। And one word substitution. Hindi भाषा में आपका संधि समास, इसमें आपको इनकी परिभाषा पढ़नी है, परिभाषा के प्रकार और उसकी भी परिभाषाएं देखनी होंगी। उपसर्ग और प्रत्यय, रस, छंद, अलंकार, मुहावरे और लोकोक्तियाँ, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, गद्यांश, रिक्त स्थानों की पूर्ति, व्याकरण, पर्यायवाची, विपरीतार्थक शब्द। नेक्स्ट है आपका जनरल एप्टीट्यूड। जनरल एप्टीट्यूड में आपका रीजनिंग और मैथमेटिक्स दोनों से क्वेश्चंस आएंगे, जैसे एनालॉगीज, Figure verbal classification, coding and decoding, coding and decoding से क्वेश्चंस आते हैं 2-3, ब्लड रिलेशन से भी क्वेश्चंस आते हैं, कैलेंडर से भी आपके एक आध क्वेश्चन आ जाते हैं, सिंबल और नंबर सीरीज से भी क्वेश्चन आएंगे। Question related to dictionary compulsory है, आएगा ही क्वेश्चन, चाहे एक ही क्वेश्चन आए। वेन डायग्राम से क्वेश्चंस आएंगे, डाइस से भी आ सकते हैं। फिर पजल है और नॉन वर्बल सीरीज है, इससे भी आपके क्वेश्चंस एक दो क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। अब इसमें हम देख लेते हैं क्वांट में, तो क्वांट में आपको नंबर सिस्टम देखने को मिलेगा, HCF LCM, arithmetic problems, time distance, profit loss, time and work, problem on age, simple and compound interest ETC, simplification. इसमें आपका बेसिक ही आएगा, बहुत ज़्यादा टफ नहीं आएगा। अगर आप लोगों ने थोड़ा बहुत प्रैक्टिस कर रखा है, आपको कमांड है आपकी थोड़ी बहुत, तो आप इसको अच्छे से कर पाओगे। नेक्स्ट फिर है आपका सब्जेक्ट एबिलिटी। इसमें आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे, जैसे कि कॉमर्स, आर्ट, साइंस, एग्रीकल्चर। आपका सब्जेक्ट जो भी है आप उसी सब्जेक्ट को चूज़ करिएगा। जैसे आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो तो आप कॉमर्स से करेंगे, एग्रीकल्चर से हो तो एग्रीकल्चर से करोगे। और इसका भी आपका एक अलग सिलेबस होगा। जैसे अगर मैं बात करूँ कॉमर्स की, तो इसमें आपसे अकाउंट्स पूछा जाएगा, बिजनेस स्टडीज़, इकोनॉमिक्स, और इसका भी एक प्रॉपर सिलेबस है। कॉमर्स का सिलेबस मैंने इस चैनल पर ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी और आप लोग वहाँ से जा कर के देख सकते हो। तो यहाँ पे मैंने आपके साथ में पूरा b.ed entrance exam का सिलेबस डिस्कस कर लिया है। इसके अलावा आपको और कोई भी डाउट हो तो आप उसको मुझसे पूछ सकते हैं।